किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart agriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम टमाटर की सबसे सफल वैरायटियों के बारे में बात करेंगे। अगर आप टमाटर की खेती करना चाहते हैं तो टमाटर की खेती आप पूरे साल भर कर सकते हैं। अगर आप बरसात के लिए टमाटर की खेती करते हैं तो उस टमाटर की जुलाई अगस्त में बुआई की जाती है और अक्टूबर महीने में टमाटर की हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है। और अगर आप गर्मी के लिए टमाटर की खेती करना चाहते हैं तो दिसंबर और जनवरी महीने में टमाटर की बुआई की जाती है और मार्च अप्रैल में टमाटर की हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है। tamatar ki kheti में अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार लेना चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सही वैरायटी की बुआई करना, क्योंकि tamatar ki kheti एक ऐसी खेती है जिसमें वैरायटी का रोल बहुत ज़्यादा है। क्योंकि अगर आप सही वैरायटी की बुआई करते हैं तो उस टमाटर के पौधे से आपको पैदावार भी ज़्यादा मिलेगी, उस पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी ज़्यादा होगी और आपको मुनाफा ज़्यादा होगा। वही अगर आप किसी ऐसी वैसी वैरायटी की बुआई कर देते हैं तो टमाटर भी छोटे आएंगे, आपके पैदावार भी कम निकलेगी और आपको नुकसान होगा। वैसे तो किसान भाइयों अलग अलग क्षेत्रों के लिए कृषि विशेषज्ञों द्वारा अलग अलग टमाटर की वैरायटी की राय दी गई है, लेकिन इस वीडियो में हम तीन ऐसी वैरायटियों के बारे में बात करेंगे जिसको आप किसी भी क्षेत्र में खेती कर सकते हैं और अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, फिर भी हम आपको एक बार इस वीडियो में एडवाइस देंगे कि आपके ज़िले के कृषि अधिकारी से आप एक बार टमाटर की अच्छी वैरायटी के लिए संपर्क ज़रूर करें। अब हम इस वीडियो में टमाटर की तीन ऐसी उन्नत किस्मों के बारे में बात करेंगे जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा है, उन वैरायटियों के टमाटर ज़्यादा मात्रा में लगते हैं और आपकी पैदावार ज़्यादा होगी। तो वह वैरायटियाँ कौन सी हैं, किस प्रकार से खेती करनी है, क्या क्या विशेषताएं हैं, इसके बारे में हम वीडियो में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटी के निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए। किसान भाइयों, हमारी इस लिस्ट में जो पहले नंबर की वैरायटी है वह है सेमिनिस कंपनी का अभिलाष। अभिलाष जो टमाटर होता है उसका छिलका मोटा होता है और मार्केट में इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। इसकी खेती आप बरसात और गर्मी दोनों सीजन में कर सकते हैं। इसमें टमाटर का साइज़ बड़ा होता है और इसकी डिमांड अच्छी रहती है और इसका उत्पादन भी अच्छा मिलता है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप सेमिनिस कंपनी का अभिलाष की बुआई करें। उसके अलावा किसान भाइयों, इसकी जो रेट होती है दस ग्राम की तीन सौ अस्सी रुपये होती है। दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं बीएसएफ कंपनी के वी एस नन ननहेम्स अट्ठाईस तिरपन हाइब्रिड एफ वन टमाटर के बारे में। किसान भाइयों, यह जो एफ वन टमाटर हैं, इसकी प्रथम तोड़ाई आपको सत्तर दिनों में प्राप्त हो जाएगी। इसमें फल, फूल और पत्तियां मजबूत होती हैं, जिससे जड़ने का कोई समस्या पैदा नहीं होती है। इसमें टमाटर का वजन 80 से 100 ग्राम तक होता है। टमाटर गोल व बड़े आकार के होते हैं। इस वैरायटी की रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, जिससे आपको फ़ायदा मिलता है। अगर इसकी रेट की बात करें तो 10 ग्राम की जो ननेम से अट्ठाईस तिरपन टमाटर आते हैं, उनकी प्राइस पाँच सौ पचास रुपये के आसपास होती हैं। किसान भाइयों, तीसरे नंबर पर हम बात करते हैं सिजेंटा कंपनी की हिम सोना हाइब्रिड टमाटर के बारे में। इस वैरायटी की टहनियाँ ज़्यादा होती हैं, जिससे पैदावार ज़्यादा निकलती हैं। उसके अलावा टमाटर का वज़न 80 से 100 ग्राम के बीच में होता है। टमाटर मीडियम साइज़ का होता है और इसका छिलका मोटा होता है। इस टमाटर की प्रथम तोड़ाई आपको पैंसठ से सत्तर दिनों के अंतराल में मिल जाती है। अगर आप इसकी अच्छे तरीके से खेती करते हैं, इसमें रोग और कीटों का सही तरीके से देखरेख करते हैं, खाद समय पर डालते हैं, तो आप इसका अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। अगर हम सिजेंटा हिम सोना की प्राइस की बात करें तो 10 ग्राम की प्राइस छः सौ रुपये के आसपास होती है। यह रेट अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग भी हो सकती हैं। किसान भाइयों, यह तो हमने बात की तीन सबसे बेस्ट टमाटर की वैरायटी के बारे में, जिनकी खेती आप किसी भी सीजन में कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको फिर भी रिकमेंड करूंगा कि आपके क्षेत्र के जो कृषि अधिकारी हैं, आप उनसे एक बार संपर्क ज़रूर करें और अपने क्षेत्र में जो सबसे सक्सेसफुल वैरायटियां हैं उनके बारे में जानकारी ज़रूर लेवें। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान, जय किसान।